khesari lalayadav रंगदारी के दम पर एक गाना लेकर आते हैं और सारी रंगदारी कुछ ही घंटे में समाप्त हो जाती है, गाना डिलीट हो जाता है। अब रंगदारी इसलिए क्योंकि कोर्ट का फैसला आया हुआ है कि आप ग्लोबल म्यूजिक जंक्शन के अलावा कहीं से नहीं गा सकते, लेकिन खस-, खेसारी यहाँ पे सहारा लेते हैं एक बड़ी कंपनी का, जेम ट्यून्स जो कंपनी है, हरियाणा की कंपनी है और पूरे इंडिया में काम करती है। दूसरा चीज जो इसके मालिक हैं, नाम है राव इंद्र-, इंद्रजीत सिंह, ये बहुत बड़े बाहुबली माने जाते हैं। जैसा टी सीरीज का अपने म्यूजिक पूरे ज-, इंडस्ट्री में वर्चस्व है, यही हाल इनका भी माना जाता है कि ये भी अपने आप में एक बहुत बड़ी मछली है म्यूजिक इंडस्ट्री की बात करें तो। और इनसे गाना लेकर आते हैं, रातों रात एक नया चैनल बन जाता है जेम्स ट्यून भोजपुरी नाम से, और ये चैनल इन बनाने इस कंपनी के लिए, इस म्यूजिक ग्रुप के लिए एकदम बाएं हाथ का खेल है। कोई भी एक चैनल का नाम बदलो, तुरंत सीएमएस के जरिए चैनल हिट हो जाएगा। गाना आता है, लेकिन ग्लोबल म्यूजिक जंक्शन चुपचाप पर्दे के पीछे ये तमाशा देख रही थी और वो शेर लेकर आते हैं खेसारी, तो जेम ट्यून भोजपुरी ऊपर से सवा शेर लेकर आती है। ये हरियाणवी कंपनी से भोजपुरी चैनल बनवाकर गाना लाते हैं, तो उधर से global music junction American company से, इंटरनेशनल कंपनी से स्ट्राइक मरवाती है और गाना तुरंत डिलीट हो जाता है। अब कैसे खेसारी खेल करने का सोच रहे थे, उनके पीछे मंशा क्या थी, कैसे वो सोच रहे थे कि हम बच जाएंगे, और उससे दोगुना बड़ा खेल ग्लोबल म्यूजिक जंक्शन ने क्या किया, ये वार्नर म्यूजिक ग्रुप जो American Company है जिसने स्ट्राइक मारा है इसके बारे में, और वो जेम ट्यून भोजपुरी जो चैनल था, जेम ट्यून्स जो कंपनी है उसके बारे में विस्तार से हर चीज आपको सुना समझाएंगे। और उससे पहले नमस्कार, जनता जंक्शन देख रहे हैं आप और मैं हूं सन्नी मिश्रा। कैमरे के पीछे हमारे साथी विशाल खड़े हैं। khesarilalyadav को कोर्ट ने स्पष्ट तौर पर बता दिया, समझा दिया, फैसला आ गया कि आप ग्लोबल म्यूजिक जंक्शन के अलावा कहीं नहीं गा सकते हैं। इसके बाद खेसारी कुछ दिन शांत भी रहे। एक गाना भी आया खेसारी म्यूजिक वर्ल्ड से, तो उसमें digital partner global music junction था, यानी खेसारी गाना ला सकते थे, लेकिन पार्टनरशिप में अगर ग्लोबल म्यूजिक जंक्शन को रखे तो। लेकिन खेसारी को चाहिए ज़्यादा फायदा, उनको ग्लोबल म्यूजिक जंक्शन को पार्टनरशिप में नहीं रखना है, अपने गाने का फायदा उनको नहीं देना है। खेसारी के अंदर एकदम खलबली मची हुई थी, यही काम वो पहले कर रहे थे और जो कोर्ट का फैसला आया सब भारी पड़ गया, लेकिन फिर वही खलबलाहट, वही खलबली उनके अंदर मची हुई थी और वो पहुंच जाते हैं हरियाणा। 10 से 12 दिन पहले अगर आप उनके इंस्टाग्राम अकाउंट पर जाकर देखेंगे तो एक कोलैबोरेट पोस्ट दिखेगा जिसमें एक दाढ़ी वाले शख्स के साथ वो दिख रहे हैं। उसको देखिएगा तो वहां पे पता चलेगा कि राव इंद्रजीत सिंह और खेसारी के बीच कोलैबोरेशन का एक पोस्ट है और अच्छा सा एक हरियाणवी गाना लगा है। अब ये राव इंद्रजीत सिंह जो हैं ये बहुत बड़े बड़ी मछली है म्यूजिक इंडस्ट्री के, इनका एक म्यूजिक लेवल है, नाम है जेम ट्यून्स। और जेम ट्यून्स अलग अलग कई सारे भाषाओं में काम करता है, जैसे जेम ट्यून हरियाणवी चैनल है, जेम ट्यून राजस्थानी चैनल है, Gem Tunes Bhakti, Gem Tune kids, Ranjha music, Gem Tune का एक जो अपना असली चैनल है वो, ऐसे तमाम अलग अलग चैनल हैं। इसके साथ सीएमएस का काम होता है। अब यहाँ पे एमसीएन और सीएमएस दो ऐसे टर्म आते हैं, इसी के तहत ये सारा खेल हो रहा था। अब खेसारी पहुंचते हैं, सबसे पहले तो आपको समझाते हैं एमसीएन, ये मल्टी चैनल नेटवर्क कहलाता है। इसके तहत कोई भी म्यूजिक ग्रुप अपने अंदर बहुत सारे चैनलों को हैंडल करती है। और इसी तरह जेम ट्यून का अपना एक एमसीएन है और उसी में एक चैनल शुरू होता है सीएमएस, जो कंट्रोल मैनेजमेंट सिस्टम होता है, जिससे कंट्रोल किया जाता है। इसके तहत ये गाना एक बन जाता है रातों रात चैनल, क्योंकि उनके पास कई सारे चैनल है, किसी भी चैनल का नाम बदलेंगे और अपना इतनी बड़ी कंपनी है जेम ट्यून से प्रचार करवा देगी, डिजिटल एकदम जो भी है प्रमोशन करवा देगी, गाना हिट होना ही था। इनको था कि इतनी बड़ी मछली है, इससे डर जाएगी ग्लोबल म्यूजिक जंक्शन, क्योंकि राव इंद्रजीत का बड़ा दबदबा है म्यूजिक कंपनी में, ये कैसे भी अपने गाने को ठीक करवा लेंगे। इसके साथ साथ जो जेम ट्यून भोजपुरी का सीएमएस, शायद ऐसी जानकारी मिल रही है, किसी विदेशी कंपनी को दे दिया जाता है। और इसके पीछे भी एक मंशा होगी, तिकड़म था कि शायद ये बताया जाएगा कि खेसारी अपना गाना इंडिया में नहीं बेच सकते हैं, लेकिन ये तो विदेशी कंपनी है, ये तो अलग चीज़ है। लेकिन इसके पीछे ग्लोबल म्यूजिक जंक्शन तमाशा देख रही थी और साथ साथ प्लानिंग कर रही थी। ये सारा काम खेसारी करते हैं, जेम ट्यून्स भोजपुरी बनाकर विदेशी कंपनी को सीएमएस देकर, जो कंट्रोल का काम है देकर, सब गाना वो लेकर आते हैं। और मात्र पाँच से छः घंटा ही इंतजार करने का मौका मिला, गाना अभी ठीक से चल भी नहीं पाया था, तब तक एक स्ट्राइक आता है और ये स्ट्राइक आता है वार्नर म्यूजिक ग्रुप। अब ये वार्नर म्यूजिक ग्रुप है वो American Company है, मल्टीनेशनल इंटरटेनमेंट और रिकॉर्ड लेवल, मतलब कि तमाम सिनेमा का काम भी होता है, म्यूजिक भी रिकॉर्ड होता है और एक से बड़े सुपरस्टार पॉप स्टार इससे जुड़े हुए न्यूयॉर्क में हेडक्वार्टर है। अब ये कंपनी भारत में भी काम करती है। अब शायद ग्लोबल म्यूजिक जंक्शन ने यही अपना सीएमएस वाला काम इसको दिया, यही Warner music group control management system अपना लेती है हाथ में ग्लोबल म्यूजिक जंक्शन का और मार देती है स्ट्राइक। ये जेम ट्यून से जो गाना आया था भोजपुरी से खेसारी का फूल अड़हुल, इससे, और इंटरनेशनल कंपनी के पीछे से गाना छुप कर खेसारी गाना लाना चाह रहे थे और दूसरी तरफ से इंटरनेशनल कंपनी का ही स्ट्राइक आता है, गाना हट चुका है। कहा तो ये जा रहा है कि जिस प्रकार का ये स्ट्राइक है ये गाना फिर वापस नहीं आएगा, लेकिन खेसारी के जो सपोर्ट करने वाले यूट्यूबर्स हैं अभी भी ये जानकारी दे रहे हैं कि ये गाना आ सकता है। हो सकता है उनके पीछे कुछ ना कुछ जानकारी हो, कोई ऐसा उनको क्लू मिला हो कि गाना आ सकता है, क्योंकि राव इंद्रजीत अपने आप में काफ़ी बड़े आदमी हैं और उनका जो म्यूजिक इंडस्ट्री में काफ़ी दबदबा है, अपनी कोशिश में वो भी लगे हैं। क्योंकि पहले बताया जा रहा था कि कितना भी ग्लोबल म्यूजिक जंक्शन कोशिश कर ले, राव इंद्रजीत के सामने कुछ भी नहीं चलने वाला है, गाना डिलीट नहीं होगा। लेकिन अचानक से इसमें वार्नर म्यूजिक ग्रुप की वाइल्ड कार्ड एंट्री होती है और सारा खेल पलट कर रख दिया जाता है। और खेसारी जो काम कर रहे हैं ये अपने आप को बर्बाद करने वाला काम है। लगातार उन पर स्ट्राइक पर स्ट्राइक हो रहा है, चैनल साथ साथ गायब हो गया, चैनल भी नहीं दिख रहा है गाना के साथ साथ, और अपने लिए नई नई मुश्किलें खेसारी खड़ी करते जा रहे हैं। बाकी आप इस पर क्या कहेंगे, अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में बताइएगा। जनता जंक्शन देख रहे थे आप, बहुत बहुत धन्यवाद।